नमस्कार, आप देख रहे हैं KASHISH NEWS, आपके साथ मैं हूं उर्वशी। आपको बता दें कि bihar में एमएलसी के 24 सीटों पर हुए चुनाव की मतगणना थोड़ी देर में शुरू हो जाएगी और इसको लेकर मतगणना केंद्र पर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। सबसे पहले आरा बक्सर सीट का रिजल्ट आने की संभावना जताई जा रही है। मतगणना केंद्र स्थल पर बैलेट बॉक्स से सभी मतपत्रों को निकालकर उसकी गिनती की जाएगी और इसके लिए सभी मतगणना केंद्रों में 14 टेबलों पर वोटों की गिनती का कार्य होगा। पटना, नालंदा, गया, औरंगाबाद, नवादा, भोजपुर, रोहतास, सारण, सिवान, गोपालगंज, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, वैशाली, सीतामढ़ी, दरभंगा, समस्तीपुर, मुंगेर, बेगूसराय, सहरसा, भागलपुर, मधुबनी, पूर्णिया व कटिहार में मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। और न्यूज रूम से संवाददाता गौतम हमारे साथ जुड़ चुके हैं। गौतम, अगर पटना की बात कर ले तो कौन-कौन से ऐसे, जो बात कर ले तो आर्यभट्ट नॉलेज विश्वविद्यालय में भी वोटों की गिनती होगी, कितने बजे से वोटों की गिनती होगी और सुरक्षा व्यवस्था किस तरह की नजर आ रही है?
आर्यभट्ट यूनिवर्सिटी के कैंपस में जो है इस बार मतगणना की व्यवस्था की गई है। हालांकि ये सब व्यवस्थाएं जो होती थी पहले एन कॉलेज में होती थी, मगर अब पटना जिला प्रशासन की तरफ से यह फैसला लिया गया कि इस केंद्र पर ही जो है काउंटिंग होगी। देखिए, सुरक्षा को लेकर तो तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। सेंटर के बाहर जो है वैसे लोग नहीं उपस्थित हो सकते हैं। जो भीड़ भाड़ या जो समर्थन में प्रत्याशी के हो वहाँ पर, इसके लिए फोर्स की डिप्लॉयमेंट की गई है। देखिए, आठ बजे सुबह से ही जो है ये काउंटिंग शुरू होगी और इसके लिए तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। देखिए, आठ बजे के बाद से जो काउंटिंग होगी उसमें जो व्यवस्था बनाई गई है, चौदह टेबल जो है वो बनाए गए हैं जिस पर काउंटिंग होगी। इस काउंटिंग में ये चीज़ रहेगा कि ये ईवीएम से मतदान नहीं होता है, ये बैलेट पेपर से मतदान होता है। तो जो प्रत्याशी को लेकर जो, जो मतदान हुआ है उसको लेकर जो काउंटिंग होती है उसमें समय भी लगेगा और थोड़ी सी उसकी प्रक्रिया पहले के समय में जो होती थी उसी तरह से होगी। देखिए, पचास पचास जो कहा जाता है कि जो संख्या में जो है मत, मत का जो है ये पेपर तैयार किया जाएगा, बंडल तैयार किया जाएगा और उस बंडल को काउंटिंग किया जाएगा। जो देखिए इसमें, इसमें सबसे पहले ये होगा कि वैलिड वोट और इनवैलिड वोट उसको पहले अलग किया जाएगा और उसके बाद जो कहा जा सकता है कि उस, उस, उसको अलग करने के बाद जितने भी वोट जो वैलिड होंगे उसकी गिनती की जाएगी। उस गिनती के बाद जो है उसे दो से डिवाइड किया जाता है। दो से डिवाइड करने के बाद उसमें एक अंक और जोड़ा जाता है, यानी इस प्रक्रिया को पूरा करने के बाद जो है काउंटिंग शुरू होती है। ये काउंटिंग जो है बूथ वाइज नहीं होती, तो यानी इसकी काउंटिंग थोड़ी सी अलग होती है और इसमें थोड़ा सा समय भी लगता है। यानी दोपहर के बाद से जो है ये प्रत्याशियों को साफ हो जाएगा कि कौन प्रत्याशी जीत रहे हैं, कौन प्रत्याशी को सफलता नहीं मिली है। तो यानी आठ बजे की जो प्रक्रिया होगी शुरुआत करने की, उसमें सबसे पहला यही काउंट होगा कि जो वैलिड जो वोट है और इनवैलिड वोट है उसको अलग करना है, फिर उसके बाद बंडल तैयार करना है, उसके बाद फिर उसको काउंटिंग के लिए ये करना, तैयार करना है। देखिए इसमें एक चीज़ ये होगा कि जहाँ पर ज़्यादा प्रत्याशी हैं वहाँ पर काउंटिंग में समय लगेगा। सबसे कम प्रत्याशी जो है आरा और बक्सर में है, वहाँ पर जो काउंटिंग है वो शुरू जल्द भी होगी और रिजल्ट भी है वो जल्द आएगा। यानी उम्मीद है कि इन दो जगहों पर जो कम प्रत्याशी हैं, दो ही प्रत्याशी हैं, वहाँ पर रिजल्ट सबसे जल्दी आएगा और जिन जगहों पर ज़्यादा संख्या प्रत्याशी वहाँ के रिजल्ट में देरी होगी। हालांकि देखिए इस चीज़ को लेकर जो है प्रत्याशियों में काफ़ी इंतजार है, क्योंकि रिजल्ट को लेकर जो है बेसब्री से इंतजार कर रहे होंगे और जो उनके समर्थक हैं वो भी इंतजार कर रहे होंगे। मगर इस चीज़ को लेकर एक ये है कि सुरक्षा व्यवस्था में कोई कमी ना हो, भीड़ भाड़ उन जगहों पर ना हो मतगणना केंद्र पर, और वैसे लोग जो जिनको अनुमति नहीं होगी पर कैंपस में प्रवेश करने की, उन तमाम लोगों को वहाँ पर प्रवेश करने की अनुमति नहीं है। बाहर भी जो है 200 मीटर की दूरी पर जो है के मतगणना केंद्र से बाहर जो लोग नहीं खड़े रह सकते हैं, और पुलिस इन तमाम चीज़ों को देख रेख में जो है पूरी मतगणना शांतिपूर्ण तरीके से हो, इस पर लगा लगी हुई है। जी
बिल्कुल गौतम, जीत को लेकर सभी आश्वस्त है, सभी दम भर रहे हैं, लेकिन अगर अंदेशा की बात करें तो क्या लगता है किसके जीतने की जो संभावना है वो ज्यादा नजर आ रही है, क्योंकि एक कई सारे प्रत्याशी है जो अपने अपने भाग्य आजमा रहे हैं।
और देखिए अगर पटना की अगर बात करें तो पटना में जो तीन ऐसे उम्मीदवार हैं, पटना के जो जो बात कर ले जाए, जदयू से जो है वाल्मीकि सिंह हैं, आरजेडी से हैं मास्टर कार्तिकेयन हैं और लल्लू मुखिया जो निर्दलीय उम्मीदवार है, इन तीनों में कड़ी टक्कर बताई जा रही है। इन तीनों को लेकर जो कहा जाता है कि जो वोटिंग के दिन भी जो एक जो रहा, जो स्थिति रहा, बहुत सारे समर्थक पहुंचे, बहुत सारे जो समर्थकों का यह कहना था कि हमारे कैंडिडेट जीतेंगे, मगर ये फैसला आज होगा और दोपहर के बाद ये स्पष्ट हो जाएगी कि तस्वीरें क्या रही, किनको पंचायत प्रतिनिधियों ने पसंद किया और आने वाले समय में किनको जो है वो विधान परिषद भेजना चाहते हैं, ताकि उनकी बातों को जो है परिषद तक भी पहुंचाया जाए और उन समस्याओं का निराकरण भी हो। तो इन तमाम चीज़ों को लेकर जो एक उम्मीद थी वोटरों में, एक बात ये था कि विकास के विषय को लेकर ही वो अपने जो कहा जाता है कि जो उम्मीदवार हैं उनको वोट कर रहे हैं और ये चाह रहे हैं कि जो विकास का मुद्दा जो सरकार लेकर चल रही है जनता के लिए, उस विषय पर जो काम करने वाले नेता हैं उन्हीं को वो चुनेंगे। हालांकि तीनों को लेकर एक यही राय थी कि विकास का विषय ही जो है हमारा जो है इस बार का मतदान देने मतदान करने का जो है मुद्दा है और इस पर जो खरा उतरेगा हम उसी को मतदान कर रहे हैं।
जी।
जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया गौतम तमाम जानकारियों के लिए।